हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Aman Prajapati और आप देख रहे हैं karan jale चैनल। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ये आज हम लोग पढ़ने वाले हैं arithmetic progression, जिसे हिंदी में जिनेवा पद्धति कहते हैं। ये चैप्टर नंबर फाइव से है, ये board exam में आता जरूर है, मतलब इस टाइप इस टाइप का आता है। चलिए फिर इसको देखते कैसे लगता है। तो इसको लगाने के लिए सिंपली हमें कुछ करना नहीं है, बस देखिए arithmetic progression, देखिए ये एपी हमें दी, हमें दिया है एपी, देखिए ये नाइन है, नाइन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी सेवन, ये तो है, ये दूसरा दिया। देखिए इसमें क्वेश्चन में क्या बोला गया कि फाइंड द फर्स्ट टर्म, यानी इनमें फर्स्ट टर्म कौन है और कॉमन डिफरेंस इनका क्या है, नेक्स्ट यानी अगला टर्म क्या होगा। <clears throat> चलिए फिर देखते हैं कैसे लगेगा। ये हमारा वन है, तो इसमें देखिए यहाँ पर लिख लेंगे, चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं क्या है, नाइन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी सेवन है, डॉट डॉट डॉट। तो देखिए इसमें देखिए जो ये हमारा इसमें नाइन है, तो इसे डिनोटेड जैसे यहाँ पर लिखेंगे nine, nine denoted by A one, तो यहाँ पर देखिए ए वन कर देते हैं, ए टू कर देते हैं, ये ए थ्री हो जाएगा, ये ए फोर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ए फोर हो जाएगा। तो देखिए इसमें से ये देखिए ये हमारा फर्स्ट टर्म हो गया। देखिए फाइंड द फर्स्ट टर्म, तो लिखेंगे first term is equal to nine. देखिए रुक जाइए तब तक, देखिए इधर इधर देखिए ए नाइन नाइन हमारा ए वन हो गया और ए टू फिफ्टीन हो गया यानी पंद्रह हो गया, और ए थ्री हमारा हो गया इक्कीस और ए फोर हमारा हो गया सत्ताईस। तो इसमें से देखिए कॉमन डिफरेंस निकालने के लिए देखिए पहले यहाँ पर लिखेंगे first term is equal to, first term is equal to, ये देखिए इसमें फर्स्ट टर्म यानी इन नंबरों में से पहले सबसे पहले नंबर कौन सा लिखा वही हमारा फर्स्ट टर्म होता है। देखिए इन नंबरों में से सबसे पहले नाइन लिखा है, तो first term is equal to इतना हो गया, यानी ए इक्वल टू नाइन लिखेंगे। तो देखिए इसमें देखिए कॉमन डिफरेंट, कॉमन देखिए ये बहुत सिंपल, बहुत ज्यादा से ज्यादा सिंपल, बस आपको थोड़ा सा प्लस माइनस करना होगा। देखिए यहाँ पर common difference, common difference is equal to होता क्या है, देखिए common difference is equal to, common difference is equal to, इसे देखिए इसे डिनोटेड डी से करते हैं, डी से डिनोटेड करते हैं। और देखिए common difference is equal to होता है A two minus A one. देखिए जब डी इज इक्वल टू निकालेंगे तो ए टू हमारा क्या है, ए टू हमारा पंद्रह है। देखिए यहाँ पर इसको फार्मूले के अकॉर्डिंग रखते हैं। देखिए ए टू हमारा यहाँ पर ए टू कितना है पंद्रह, तो यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह माइनस ए वन कितना है नाइन। देखिए अब हमारा डी इज इक्वल टू क्या निकलता है, डी इज इक्वल टू होगा सिक्स होगा। देखिए पंद्रह में से जब नौ माइनस करेंगे तो डी is equal to six आएगा। देखिए तब हम यहाँ पर लिख देंगे common different is equal to, यहाँ पर लिख देंगे, इस तरह निकालेंगे कॉमन डिफरेंट, तो common different is equal to हम लिखेंगे यहाँ पर सिक्स। ये हो गया ए हो गया, ये हो गया कॉमन डिफरेंट हो गया। अब देखिए नेक्स्ट टर्म बोल दिया, यानी इतने नंबर, ये देखिए सत्ताईस नंबर के आगे कौन सा टर्म आएगा वही नेक्स्ट टर्म बोला है। तो नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए हमें एक फार्मूला है, लिखेंगे next term, next term equal to, देखिए फार्मूला एक है T N is equal to, T N is equal to A, sorry T N is equal to A plus bracket में N minus one into D. देखिए इसमें ए क्या है हमारा फर्स्ट टर्म, देखिए यहाँ पर ए मिल गया, ये डी क्या है, देखिए हमारा कॉमन डिफरेंट डी मिल गया, एन क्या है, एन का, एन का मतलब देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं टी एन, एन के जगह पर क्या लिखेंगे, देखिए एन के जगह पर हमें बोला है कि नेक्स्ट टर्म निकालने का मतलब कि सत्ताईस नंबर के बाद कौन सा टर्म आएगा। देखिए नेक्स्ट टर्म का मतलब देख लीजिए, यहाँ से अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ पर इनका नंबर गिन लीजिए, कितना नंबर, one two three four five, देखिए वन टू थ्री फोर, देखिए फोर नंबर निकाला, नेक्स्ट नंबर निकालना है तो फोर के बाद क्या आता है फाइव आता है, तो यहाँ पर नंबर एन के जगह पे फाइव लिखेंगे, टी फाइव इक्वल टू ए के जगह पर देखिए यहाँ पर नाइन पुट करेंगे, नाइन प्लस एन के जगह पे फिर देखिए फिर जो एन है यहाँ वही एन यहाँ, एन के जगह पर फाइव लिखेंगे, माइनस वन इंटू डी के जगह पर नाइन, सॉरी डी के जगह पर सिक्स, ये हमारा सिक्स है तो यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। फिर देखिए टी एन, तब लिखेंगे टी एन इक्वल टू, देखिए नाइन का सीधा यहाँ पर नाइन करेंगे और देखिए यहाँ पर प्लस करेंगे, देखिए फाइव में से वन माइनस करेंगे तो फोर आएगा, देखिए फाइव में से वन माइनस करेंगे फोर आएगा, और फोर में सिक्स से यानी इंटू करेंगे यानी गुणा करेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। और देखिए जब T N is equal to निकालेंगे ट्वेंटी फोर, अब देखिए ट्वेंटी फोर में जब नाइन नाइन प्लस करेंगे तो थर्टी थ्री आएगा। देखिए देखिए टी एन बराबर इसमें आ गया हमारा थर्टी थ्री। देखिए इस तरह निकालते हैं, इस तरह निकालते हैं। देखिए फाइंड द फर्स्ट टर्म, देखिए हमारा इसमें फर्स्ट टर्म नाइन हो गया, और देखिए कॉमन डिफरेंट, कॉमन डिफरेंट यानी दो नंबरों के बीच में जो उसे जोड़ने घटाने पर जो भी कुछ भी डिफरेंट आ रहा है वही हमारा कॉमन डिफरेंट हो गया। देखिए common different is equal to formula होता है A two minus A one बराबर डी होता है। देखिए फिर ये हो गया हमारा कॉमन डिफरेंट, देखिए फर्स्ट टर्म नाइन हो गया, कॉमन डिफरेंट सिक्स हो गया, और नेक्स्ट टर्म थर्टी थ्री हो गया। देखिए फर्स्ट टर्म नाइन हो गया, कॉमन डिफरेंस देखिए कैसे सिक्स हो गया, इसको देख लेते हैं। देखिए पंद्रह में से नौ माइनस करेंगे तो छह आएगा, ये हो गया हमारा नंबर वन वाला हमारा सॉल्व हो गया। तो देखिए फ्रेंड इसी तरह ये दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा हमारा देखिए इसमें माइनस में टर्म माइनस में दे दिया, तो देखिए घबराने वाली बात नहीं है, माइनस में टर्म दे दिया फिर भी हम सॉल्व करेंगे, आंसर हमारा जो कुछ भी आएगा माइनस में आएगा। चलिए देखते हैं इसको, देखिए तो कैसे होगा। देखिए हो गया, देखिए इसमें फर्स्ट टर्म देखिए इसे डिनोटेड करेंगे ए वन से, इसे ए टू से करेंगे, इसे A three A four like that इसे करेंगे। तो देखिए हमारा फर्स्ट टर्म यानी इन नंबरों में से सबसे नंबर वन पे फर्स्ट टर्म कौन है, देखिए इलेवन है, यानी पहले यही लिखा गया है, तो यहाँ पर फर्स्ट टर्म यानी ए इक्वल टू इलेवन हो गया। कॉमन डिफरेंस इसी तरह इसी उसी तरह देखिए जिस ने, उसी तरह देखिए इसमें कॉमन डिफरेंस निकालेंगे तो डी डी इक्वल टू होता है हमारा, डी इक्वल टू होता है A two minus A one. अब देखिए डी इक्वल टू जब निकालेंगे, देखिए डी डिनोटेड, देखिए कॉमन डिफरेंस को डिनोटेड बाय डी से करते हैं, डी से डिनोटेड करते हैं इसको। देखिए इसमें से अगर हमें डी बराबर निकालना है यानी कॉमन डिफरेंस निकालना है तो ए टू की जगह पर देखिए सिक्स रखेंगे, सिक्स माइनस देखिए ए वन की जगह पर इलेवन। देखिए डी बराबर हमारा क्या आएगा, देखिए देखिए छह में से माइनस ग्यारह करना है, छह में से ग्यारह माइनस करेंगे तो देखिए माइनस जो कुछ भी आंसर आएगा, देखिए पहले इसको लिख लेते हैं, छह में पा, पांच माइनस करेंगे, नहीं सॉरी छह में से ग्यारह माइनस करेंगे तो माइनस पांच आएगा। देखिए माइनस क्यों आएगा, देखिए क्योंकि हमारा सिक्स यानी छठवां नंबर कम है ग्यारह से, यानी सिक्स नंबर कम है ग्यारह से, तो six minus eleven equal to five. तो देखिए यहाँ पर डी बराबर हमारा आ गया फाइव, तो देखिए ए बराबर इलेवन आ गया, डी बराबर क्या आया माइनस फाइव, माइनस फाइव हो गया। नेक्स्ट टर्म यानी इनमें भी वही बात बोला गया, इनके आगे का टर्म कौन सा टर्म होगा, देखिए फोर नंबर के बाद कौन सा टर्म होगा। तो फ्रेंड इसको देखते हैं, आगे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए एक होता है formula T N is equal to T N is equal to A plus bracket में N minus one into D. तो देखिए हमें टी एन टी देखिए टी एन के जगह पर क्या रखेंगे, देखिए इनमें से कौन नेक्स्ट टर्म का मतलब उसके आगे के टर्म, देखिए वन टू थ्री फोर, देखिए फोर टर्म लिखा, उसके आगे का टर्म निकालना है तो फोर के बाद फाइव आता है, तो यहाँ पर फाइव लिखेंगे, एन बराबर फाइव लिख देंगे। ए देखिए ए बराबर निकला हमारा इलेवन यानी ग्यारह प्लस एन बराबर देखिए वही फाइव लिखेंगे, माइनस वन लिखेंगे, और देखिए डी बराबर माइनस फाइव लिखेंगे। देखिए फिर लिखेंगे टी एन बराबर, देखिए ग्यारह यहां पर रख देंगे, फिर देखिए प्लस करेंगे, सॉरी ग्यारह देखिए यहाँ पर फिर देखिए अभी अभी देखिए प्लस ना ही लिखेंगे और ना ही माइनस, क्योंकि इसमें देखिए अभी कोई चीज देखिए यहाँ पर फाइव में से वन माइनस करेंगे तो देखिए फोर आएगा, फोर में माइनस फाइव से वो करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए माइनस ट्वेंटी आएगा, माइनस ट्वेंटी आएगा। अब इसमें से देखिए माइनस करेंगे, ग्यारह में से बीस माइनस करेंगे तो माइनस नौ आएगा, यानी T N equal to minus nine. देखिए इलेवन में से ट्वेंटी माइनस करेंगे, इलेवन में से माइनस ट्वेंटी करेंगे तो माइनस नाइन आएगा। तो फ्रेंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई है। तो फ्रेंड इस तरह क्वेश्चन class 10th में आता है, but I can not confirm this question. तो फ्रेंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब करो तेरे भाई का चैनल और बेल आइकन को प्रेस कर दो। और अगर आपको स्क्वायर रूट से रिलेटेड वीडियो देखना है तो ये वाली वीडियो देखो, और आपको अगर आईयूपीएसी नेम निकालना है तो ये वाली वीडियो देखो, और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।